Hello and welcome to Tech Assistant for Blind. If you are a new viewer and you want to be tech expert, so please keep watching this video and subscribe our channel for latest technology tutorials, because all kinds of technology related solutions are available on this channel.
दोस्तों, कुछ सब्सक्राइबर्स की कमेंट आई, कुछ फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट आई कि आईपीएल का सीज़न चल रहा है और dream11 का वीडियो आप नहीं बना रहे हो, तो सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट पर और फ्रेंड्स की कमेंट पर, यानी कि फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट पर और सब्सक्राइबर्स की कमेंट पर आज हमारे एक ख़ास दोस्त आपको जो है dream11 के बारे में बताएंगे, dream11 को किस तरह से यूज़ करना है। dream11 का फुल डेमोन्स्ट्रेशन दिया हुआ है, तो जो लोग dream11 के बारे में जानते हैं वो लोग वीडियो को स्किप कर दे। जो लोग dream11 के बारे में नहीं जानते, dream11 को कैसे यूज़ करना है ये उन्हें सीखना है, तो वीडियो में आगे बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और आज आपको डेमोन्स्ट्रेशन देने वाले हमारे खास दोस्त पीयूष शुक्ला जी, तो आइए सुनते हैं पीयूष शुक्ला जी को।
हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे dream11 क्या है और dream11 पर कैसे टीम बनाएं या फिर dream11 पर कैसे फैंटेसी खेलें। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं। सबसे पहले हम बताएंगे आपको कि dream11 को आपको डाउनलोड कैसे करना है। बहुत ही आसान तरीका है।
System launcher.
Friends, आपको जाना है गूगल में
Google search. System launcher. Showing 9 suggestions. Showing English, India, QWERTY, keyboard. Google. Editing, search, edit.
और यहाँ पर आपको लिखना है dream11 APK।
Voice search. Search Dream11 app. English, India, QWERTY, keyboard hidden.
यह dream11 APK आप लिखेंगे तो आपके पास पहला ही लिंक आ जाएगा। आप खुद सुन लीजिए।
Download Dream11 app. Play Dream11 IPL Fantasy Cricket. Heading 3.
Website का नाम मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ।
Web results. App logo. Download. www.dream11.com.
तो आपको या तो सीधा dream11.com पे चले जाना है या फिर dream11 APK download कह देना है और पहला ही लिंक आ जाएगा। ध्यान रखें कि वेबसाइट यही होनी चाहिए www.dream11apk dream11.com। ठीक है, चलिए डबल टैप करते हैं।
Down Dream11 app. Dream11. Chrome.
Web view. Download Dream11 app. Play dream11 app.
यहाँ पे आप नीचे की तरफ स्वाइप करते हुए आएंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। कैसे, मैं आपको सुनवा देता हूँ।
Dream11 logo. Dream11 IPL. Dream11 IP logo. Download app. Link.
आप इस पर डबल टैप करेंगे तो ऐप आपके पास डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड किया हुआ है तो मान लेते हैं कि ऐप डाउनलोड हो चुका है। बैक आ जाते हैं,
System launcher. Page 2. 20 weather. MyFab 11 Ludo Fantasy. MPL Pro. Dream11.
Dream11 इसको ओपन करते हैं।
Dream11. Dream11. Register button. Dream11.
Friends, ये एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर्ड का। नए यूजर्स को स्वाभाविक सी बात है रजिस्टर्ड पे क्लिक करना है, लेकिन आप इस पर ना क्लिक करके आगे आपको मिलेगा invited by a friend enter code, इस पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको 100 रुपये का बोनस मिलेगा। ठीक है,
Let's play. But invited by a friend. Enter code.
इस पर आपको क्लिक करना है।
Navigate up. Register and play. Enter invite code. Edit box. Showing English, India, QWERTY, keyboard.
तो यहाँ पे आपको वो कोड डालना है। मैं आपको कोड बताता हूँ क्या है। पहले मैं इस कोड को डाल दूँ।
More features. More features open. Translate. Clipboard. One-handed mode. Floating mode. Clip theme settings. Shared board. One-handed mode. Text editing. Floating mode. Text editing. Showing text editing. Paste. PSFGHI35XY. End of field.
आपको ये कोड डालना है PSFGHI35XY। ठीक है, ये कोड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और dream11 application का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, ये कोड हमने डाल दिया। आगे बढ़ते हैं।
Unlabeled. But mobile no. Edit box. Plus 91.
यहाँ पे आपको mobile number डालना है।
End of field. Showing number keyboard.
आपका जो मोबाइल नंबर है उसे डालिएगा। ध्यान रहे मोबाइल नंबर आपको वो डालना है जो आपका नंबर बैंक में रजिस्टर्ड हो, है ना। उसके अलावा अगर आप डालेंगे तो पेमेंट में दिक्कत होगी।
9 5 6 0 8 3 6 0 4 6. You will receive an OTP for email. Edit box. Showing English, India, QWERTY.
आपको यहाँ पे ईमेल ID डाल देनी है।
PS928949@gmail.com. Edit box.
हमने ईमेल आईडी भी डाल दी। अब यहाँ पे पासवर्ड आपको डालना है।
No spam. Password. Password. Showing password keyboard. Not ticked. Must be 8 to 16 characters with one number, one alphabet, and one symbol.
इन्होंने साफ साफ कहा है कि 1 number 1 alphabet 1 symbol ऐसा पासवर्ड होना चाहिए और 16 से 8 कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए, तो आपको वो डाल देना है।
Not ticked. Editing. Pat.
चलिए हम डाल देते हैं।
A. End of W. A. W. 1. End of 2. End of field. Symbol keyboard. Showing the symbol keyboard. At. End of at. End of field. Not ticked. Must be 8 to 6. Register.
अब आपको रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। अब आपके नंबर पे एक OTP आएगा। OTP को आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है और आगे बढ़ जाना।
तो ये तो हो गई कैसे आप रजिस्टर करेंगे। वैसे तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड कर चुका हूँ dream11 पर, तो इससे आगे डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं। मैंने आपको सारे स्टेप बता दिए हैं।
Save password to Google. No, thanks. Register. Button. Let's play. But invited by a friend. Already a user. Log in.
जब आप एक बार रजिस्टर्ड कर लेंगे तो आप ऑलरेडी आ यूज़र लॉगिन पे क्लिक करेंगे और लॉगिन हो जाएंगे।
Navigate. Log in. Facebook. Google. Or email or mobile. No. Showing English.
तो यहाँ पे Mobile number डालते हैं,
India. Symbol keyboard. 9 5 6 0 8 3 6 0 4 6. Next. Dream11.
Next पे क्लिक करना है, आप
Alert loading on top. Screen recorder on bottom. Digit keyboard hidden. Allow Dream11 to send and view SMS messages. Allow.
Allow कर देना है।
Showing number keyboard. Dream11. Editing. Edit box. Dream11. Autofill code. Autofill code. From messages. Autofill options.
अभी हमारे नंबर पे मैसेज आ रहा है।
Alert loading on top. Screen recorder on bottom. 8. Message. Dream11. 2 messages.
तो मैंने dream11 में सफलतापूर्वक लॉगिन कर लिया है। ठीक है, मैंने यहाँ पे सफलतापूर्वक लॉगिन कर लिया है। अब आपको हम एक चीज़ दिखाएंगे कि टीम कैसे बनाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे how to create team on Dream11. Okay, sorry friends, मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो स्वाइप करेंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है अकाउंट का, जिसे dream11 मतलब आपका TalkBack अनलेबल बटन कहेगा, और वो बटन होगा आपके लेफ्ट हैंड पे ऊपर की तरफ।
Unlabeled button.
इस बटन के बारे में हम बाद में बात करेंगे। हम बात करने वाले हैं टीम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले तो देखिए,
Notifications. Your account balance. Selected. Cricket. Football. Basketball. Baseball. NFL. Handball. My matches. View all. AUW versus New Zealand WOD Australia Women New Zealand Women AUW. Completed New Zealand W 3 teams 2 contests and pager.
इन्होंने सारा, मैं 3 टीमें बनाया था और 2 कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, ऑस्ट्रेलिया वुमन और न्यूजीलैंड वुमन मैच में। ठीक है, कंप्लीट हो चुका है, इन्होंने कहा कंप्लीटेड, है ना। इसके अंदर जाकर के आप पूरी डिटेल्स ले सकते हैं, वो हम बाद में देखेंगे। नीचे स्वाइप करेंगे।
AUW versus Australia Women New Zealand Women AUW Black shirt completed. New Zealand 3 teams 2 contests. National T20 Cup Balochistan Northern Bal completed. Nor 1 team. National T Balochistan 1 selected up and pager.
अच्छा, अब ये इन पेजर जो बोल रहा है, यहाँ पे बैनर चल रहे हैं, आप इन पे टाइप करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि इस बैनर में क्या है, वो dream11 पे आपको TalkBack पढ़ के बता देगा।
Out of pager. Selected. Upcoming matches, 1 of 20.
Out of pager के बाद में जो TalkBack कुछ भी नहीं बोल रहा था वो भी बैनर पे ही जाने के लिए ऑप्शन थे, तो इसलिए मैंने वो नहीं बताया आपको। ठीक है, आप क्लिक करके सीधे जा सकते हैं। अब यह है अपकमिंग मैचेस, देखिए
Dream. Upcoming matches, 1. Dream11 IPL, Kolkata, Chennai Super Kings, 6 hours 50 M, Cole, CSK, 20 crores, 2 of 22.
ये 20 करोड़ जो बोल रहा है ये एक कॉन्टेस्ट है इसके अंदर, उसको आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, ये ऐसा कह रहा है। और इन्होंने क्या बताया, कोलकाता वर्सेस चेन्नई और इन्होंने टाइम भी बताया है कि 6 घंटे 50 मिनट का टाइम है, मतलब 6 घंटे 50 मिनट से पहले पहले आप अपनी टीम एडिट क्रिएट कर सकते हो, सबमिट कर सकते हो। उसके बाद आपको टाइम नहीं मिलेगा। मतलब 7:30 बजे जैसे ही 7:30 टाइम होगा आप टीम एडिट क्रिएट कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ये मैच लाइनअप हो जाएगा। मतलब क्या बोलते हैं कि ये मैच जो है लाइव हो जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब मान के मैं आपको सीधे सीधे दिखा देता हूँ, अभी एक लाइव मैच चल भी रहा है कि अगर किसी भी टीम की टॉस होने के बाद इन्फॉर्मेशन आ जाती है, सब कुछ है, और प्लेयर की इन्फॉर्मेशन आती है कौन सा प्लेयर खेल रहा है, तो हम उसे अपनी dream11 टीम में कैसे शामिल करेंगे, है ना। आप चाहें तो या इस मैच में भी जा सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है कि यहाँ पर अभी लाइनअप नहीं हुआ है, इसके नीचे ही एक मैच है उसमें लाइनअप हो चुका है। देखिए सुनाते हैं हम आपको।
Unlabeled. Mega.
ये जो पहले अनलेबल बटन था वो नोटिफिकेशन का था, आप नोटिफिकेशन अलाउ कर सकते हो, जब मैच का टाइम होगा तो ये आपको अपडेट दे देगा।
Unlabeled, button. XT10, Prague, lineups out, Minority CC, Prague Barbarians, 49 M23s, VCC, PRB, 1 crore, 3 of 22.
इसने बीच में आपने सुना होगा कि लाइनअप साउथ ऐसे बोला ये है ना, तो ये लाइनअप हो चुका है। मतलब इसकी जो प्लेयर की इन्फॉर्मेशन है, कौन सा प्लेयर खेल रहा है कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा है, वो भी आपको कहीं पर भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर ही आप चेक कर सकते हो। तो उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ चुकी है। चलिए डबल टैप करते हैं।
Dream11. Navigate up, button, Dream, VCC versus PRB, 48 M52 left. More options. Notifications. Your account balance. Selected, contests.
ये है कॉन्टेस्ट टैब, यहाँ पे आपको सारे कॉन्टेस्ट दिखेंगे।
My contests, 0.
जब आप कोई कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेंगे तब आप माई कॉन्टेस्ट में जाएंगे।
My teams, 0.
जब आप कोई टीम बना लेंगे तो my teams में जाएंगे, या फिर बनाना चाहते हैं तो भी my teams में जाएंगे। और एक विकल्प है नीचे की तरफ जहाँ पे आपका होम बटन होता है, वहाँ पे भी my team का विकल्प मिलता है, मतलब क्रिएट टीम ऐसा बोलेगा। तो सीधे हम my team पर ही चलते हैं।
My teams, 0. Selected.
Swipe करेंगे,
You haven't created a team yet. The first step to winning starts here. Create a team button.
इन्होंने कहा क्रिएट अ टीम। चलिए हम इसे क्रिएट पे क्लिक करते हैं।
Alert loading on top, screen recorder on bottom. Unlabeled button.
अब यहाँ पे टीम बनाने के लिए हमारे पास ऑप्शन आ चुके हैं।
47 M53 left. Unlabeled button.
Friends, ये जो अनलेबल बटन है ना, टाइम बोलने के बाद में अनलेबल बटन है, ये आपके बहुत काम का बटन है। इस पर आप टैप करके इंफॉर्मेशन ले सकते हो प्लेयर्स के बारे में। वो हम कोलकाता और चेन्नई वाले मैच में बात करेंगे। यहाँ पे इसकी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये मैचेस इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, इसलिए इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो इसमें हम नहीं दिखा पाएंगे आपको, लेकिन अभी हम आगे बात करेंगे, ठीक है।
Unlabeled button. PRB elected to bat first.
PRB, यहाँ पे टॉस की भी इंफॉर्मेशन आ चुकी है कि PRB elected to bat, है ना। ये जो भी टीम है इन्होंने पहले बैटिंग करने का निर्णय लिया है।
PRB elected to bat first. Players. 0/11. VCC.
VCC के प्लेयर पहले इन्होंने नाम बताया, आपके लेफ्ट हैंड पे होंगे, मतलब एक एग्जांपल दे रहे हैं, आपको इसको यूज़ करेंगे खुद ही आपको समझ में आएगा।
0. PRB.
PRB।
0. Credits left. 100.0.
अब आपको हम एक बात और बताएंगे, यहाँ पे आपको 100 क्रेडिट मिलते हैं। 100 क्रेडिट में 11 प्लेयर्स की टीम बनानी होती है, जिसमें आप
Breaking Rhea Chakraborty.
1 से 4 तक विकेट कीपर सेलेक्ट कर सकते हो और 3 से 6 बैट्समैन सेलेक्ट कर सकते हो, 1 से 4 ऑलराउंडर सेलेक्ट कर सकते हो और 1 से 6 गेंदबाज सेलेक्ट कर सकते हो। अब आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस किस में कितने सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन सेलेक्ट करने हैं आपको 11 प्लेयर्स ही, है ना। आगे बढ़ते हैं।
Unlabeled button disabled.
और हाँ, आपको 100 क्रेडिट ही मिलेंगे, 100 क्रेडिट में ही 11 प्लेयर्स आपको चूज़ करने हैं।
Selected WK 0.
और यहाँ पे देखिए बता भी रहा है,
Select 1-4 wicket keepers.
मतलब 1 से 4 तक विकेट कीपर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे।
Selected by. Selected by.
ये आप मतलब ये बता रहे हैं सेलेक्टेड बाय, मतलब dream11 पे कितने लोगों ने सेलेक्ट किया हुआ है वो बताएगा, Points कितने हैं वो बताएगा,
Points. Points. Credits.
Credits कितना है वो बताएगा।
Credits. D Singh, sell by 25.42%, 21, PRB, 9.0, 1 of 4, enlist, 4 items.
अब देखिए इन्होंने डी सिंह के बारे में बताया, डी सिंह के बारे में इन्होंने बताया और इनका क्रेडिट बताया 12 सेलेक्टेड बाय 25.42% और क्रेडिट 9.0, 9 क्रेडिट है, 25% dream11 पर लोगों ने सेलेक्ट किया हुआ है इनको और इनका 21 क्रेडिट है, माफ़ कीजिएगा 12 हमने गलत बोला, 21 क्रेडिट है, ठीक है। अब आपको इनके बारे में और इन्फॉर्मेशन लानी है कि 21 क्रेडिट इनका कैसे, मतलब 21 जो पॉइंट है वो कैसे हुआ है, मतलब एक रन का एक पॉइंट होता है, वो भी हम बाद में बात करेंगे, है ना।
Unlabeled button.
तो नाम के बाद में इस अनलेबल बटन पे आप जाएंगे और उसके बाद में
Dream11. Navigate up button. Dream11.
Players की सारी इन्फॉर्मेशन आप ले पाएंगे। देखिए
Player info. Points. Credits. PRB. 21. 9.0. Devendra Singh, WK. Indicative information as per official sources.
इनका नाम देवेंद्र सिंह है पूरा।
TNCS. In your teams, you've not added this player in any team. List. Match-wise fantasy stats.
Match by fantasy stats.
PRS versus PRB, October 6th, 2020. Selected by points, credits, 95.06%, 4, 9.0.
इनको 6 अक्टूबर को भैया PRB के खिलाफ ही खेले थे इन्होंने और 95% लोगों ने सेलेक्ट किया था, लेकिन 4 ही पॉइंट दिए थे, 9 क्रेडिट तब भी था। फिर आगे बढ़ते हैं।
PRB versus
अच्छा, ना सारी इन्फॉर्मेशन देने के बाद अगर आप इस पर टाइप करोगे तो और इसके अंदर मतलब 4 क्रेडिट वो कैसे दिए वो मिल जाएगी, लेकिन उसके नीचे हम बात कर लेते हैं।
PRB versus PCC, October 6th, 2020. Selected by points, credits, 90.65%, 17, 9.0.
90% लोगों ने सेलेक्ट किया था, तब 17 क्रेडिट इन्होंने दिए और 9 क्रेडिट तब भी था। इन्फॉर्मेशन पूरी चाहे 17 पॉइंट कैसे दे, क्रेडिट बोला माफ़ कीजिएगा। तो आप डबल टैप करेंगे, पेज खुल जाएगा।
Multi-page view, event, points, actuals.
Event point actuals,
Starting 11, 4.0, yes, 1 of 14, enlist, 14 items.
जब कोई खिलाड़ी खेलता है तो 4 पॉइंट से स्टार्ट होता है।
Navigate up, button, out of list, add the team. PRB versus multi, starting 11, 4.0, yes, runs, 13.0, 13, 2 of 14.
13 run किए थे
Navigate up, button, out of list. 6 4s, 2.0, 2, 3 of 14. Sixes, PRB versus PCC, October 6th, 2020, selected by points, credits, 90.65%, 17, 9.0, points breakup.
और 2 चौके मारे थे, तो 13 2 15 और डक के आउट हुए थे। Duck के आउट हुए थे जिसकी वजह से मतलब इनके पॉइंट कम किए गए थे। तो इस तरीके से इनका टोटल 17 पॉइंट हुए थे। ठीक है, तो इस तरीके से होता है सिस्टम। आप सीखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। वो अभी हम
Dream11.
इन्हें आपको ऐड करना है अपनी टीम में,
D Singh, sell by 25.42%, 21, PRB, 9.0.
Double tap कर देंगे और सेलेक्ट हो जाएंगे। नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है प्रीव्यू टीम का,
Team preview, out of list.
Team preview, यहाँ पे डबल टैप करके आप देख सकते हैं कि मैंने किस किस को सेलेक्ट किया हुआ है। देखिए
Unlabeled, button, wicket keepers. D Singh, 9.0 CR.
D Singh,
Dream11.
अगर नहीं सेलेक्ट करना है तो वहीं पर ही डबल टैप कर देंगे इनके नाम पे।
D Singh, sell by.
Unlabeled. C. Pierce, sell by 84.47%, 38, VCC, 9.0. Announced, 2 of 4. And C. Pierce, sell by 84.7%.
तो खेल रहे हैं, इनको हम अपनी टीम में ले लेते हैं। हमने 9 क्रेडिट में एक खिलाड़ी ले लिया। अब हमारे पास क्रेडिट कितने बचे, 91। आगे बढ़ते हैं।
Bat, 0, out of list.
मैंने आपको बताया था 1 से 4 के बीच में आप विकेट कीपर ले सकते हैं, तो हमने एक खिलाड़ी ले लिया है।
Bat, 0. Selected. Asim, sell by 5.13%, 0, PRB, 9.5. 1 of 12, enlist, 12 items.
आगे कुछ बोला ही नहीं, इसका मतलब ये नहीं खेल रहे हैं।
Unlabeled. Scout, sell by 97.38%, 217, VCC, 9.5. Announced, 2 of 12.
तो ये खेल रहे हैं, अनाउंस इसने बोला, तो हम इनको अपनी टीम में ले लेते हैं। आगे फिर बढ़ते हैं,
Unlabeled. Estevizzi, sell by 94.62%, 86, PRB, 9.0. Announced, 3 of 12.
ये भी खेल रहे हैं, इनको भी ले लेते हैं। हमने टोटल खिलाड़ी ले लिए 3, और एक थे 9.5 क्रेडिट में, दूसरे 9 क्रेडिट में।
Unlabeled. S. Ratchet, sell by 9.4%, 0, VCC, 9.0. Announced, 4 of 12.
हम इनको नहीं लेंगे। और नीचे देखते हैं कौन खिलाड़ी है।
Unlabeled. J. Oak, sell by 6.37%, 24, 8.5, 5 of 12. Unlabeled, button.
ये नहीं खेल रहे हैं,
Q. Golly, sell by 5.4%, 0, PRB, 8.5. Announced, 6 of 12.
ये खेल रहे हैं, लेकिन हम इनको नहीं लेंगे।
Unlabeled. B. Bolton Smith, sell by 29.39%, 38, VCC, 8.5. Announced, 7 of 12.
चलिए हम इनको ले लेते हैं। 8.5 में हमें मिल गए।
Azarizina, sell by 1.51.
अब हमने 3 विकेट कीपर ले लिए, सॉरी बैट्समैन ले लिए। जैसा कि हमने आपको बताया था 3 से 6, मतलब मिनिमम 3 मैक्सिमम 6 बैट्समैन आप लेके जा सकते हो, लेकिन सब 11 प्लेयर में ही एडजस्ट करना है आपको।
Arkansas, 0, Arkansas, 0. Selected.
Arkansas मतलब ऑलराउंडर। यहाँ पे देखते हैं कौन कौन है।
Yusafzai, sell by 12.34%, 0, VCC, 10.0. Announced, 1 of 11, enlist, 11 items.
10 credit है इनका, तो अभी तो इनको नहीं लेंगे।
R. Tomer, sell by 94.46%, 258, VCC, 9.5. Announced, 3 of 11.
Are Tomar announce, तो इनको ले लेते हैं हम अपनी टीम में,
S. Pokriel, sell by 62.67%, 52, PRB, 9.0. Announced, 5 of 11.
इनको भी ले लेते हैं।
M. Sai Vandrasi, sell by 0.62. F. Denrich, S. Grover, sell by 31.93%, 49, PRB, 8.5. Announced, 8 of 11.
S Grover को ले लेते हैं।
S. Booyan, sell by 71.63%, 92, PRB, 8.0. Announced.
S Boin को ले लेते हैं। हमने ऑलराउंडर कितने ले लिए? 4।
Selected Arkansas, 4, out of list.
4। अब हम देख लेते हैं अभी तक हमने कितने प्लेयर्स लिए हैं।
WK, 1. Bat, 3. Selected Arkansas, 4.
मतलब एक विकेट कीपर लिया है, 3 बैट्समैन लिए हैं और 4 ऑलराउंडर, तो टोटल हमारे पास प्लेयर हो गए 8। अब हमें 3 बॉलर लेने पड़ेंगे। चाहते तो 6 लेते लेकिन फिर इधर से कम करने पड़ते, है ना। तो 3 बॉलर लेंगे। क्रेडिट कितना है हमारे पास देख लेते हैं,
29.0.
29 क्रेडिट बचा है। बड़े आराम से 3 बॉलर मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
Ball, 0. Ball, 0.
ball में चलेंगे,
Selected. Afarhad, sell by 95.82%, 101, PRB, 9.0. Announced, 1 of 19, enlist.
A Farhat को ले लेते हैं,
R. Singh Bist, sell by 6.67%, 0, PRB, 8.5. Announced, 4.
इनको हम नहीं लेंगे। और नीचे देखते हैं कोई है,
PRB. S. Chaudhary, sell by 79.36%, 35, VCC, 8.5. Announced, 7 of 19.
चलिए एस चौधरी को ले लेते हैं,
H. Hassan, sell by 91.42%, 179, VCC, 8.5. Announced.
H Hasan, इनको हमने ले लिया। और तो नीचे कोई उतना अच्छा दिख नहीं रहा।
P. Coomer, sell by 0.
अब देखिए, अब एक चीज़ हम आपको बता दें कि आप पहले अपनी टीम बना, मतलब खेलने से पहले एक बार टीम प्रीव्यू देख लें।
Team preview, out of list.
आप ये देखें कि यहाँ पे हमने वो प्लेयर्स ज़रूर लिए हैं जो खेल रहे हैं। चलिए देख लेते हैं।
Wicket keepers. C. Pierce, 9.0 CR. Batsman. S. Divizzi, 9.0 CR. S. Scout, 9.5 CR. B. Bolton Smith, 8.5 CR. All-rounders. S. Grover, 8.5 CR. S. Pokhriyal, 9.0 CR. S. Booyan, 8.0 CR. R. Tomer, 9.5 CR. Bowlers. A. Farhad, 9.0 CR. S. Chaudhary, 8.5 CR. H. Hassan, 8.5 CR.
तो ये 11 प्लेयर्स हमने ले रखे हैं। देखिए, आपको ये काम एक्सप्लोर बाय टच की मदद से करना पड़ेगा, टीम प्रीव्यू वगैरह, नहीं तो बहुत लंबा पड़ जाएगा, है ना।
3.
ये आपके बैक बटन की तरफ होता है। मैं MI Note 7 Pro phone use कर रहा हूँ, तो मेरे बैक बटन जो है वो मेरे लेफ्ट हैंड पे है और राइट हैंड पे आपको मिलेगा कंटिन्यू का बटन,
Continue.
उस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको कप्तान और वाइस कप्तान चूज़ करना है।
Unlabeled. 35 M49 left.
मतलब अभी 35 मिनट बाकी हैं, आराम से मैं अपनी टीम को एडिट वगैरह कर सकता हूँ। तो ये 35 मिनट है, तो कोई दिक्कत नहीं अभी। अब जो उससे पहले अनलिमिटेड बटन था वो बैक जाने का था,
Unlabeled button. Unlabeled button.
इससे पहले फिर इसके बाद में जो अनलिमिटेड बटन आया वो अनलिमिटेड बटन आपको प्लेयर की इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी, है ना।
Choose your captain and vice captain.
gets 2x points. VC gets 1.5x points.
अब इन्होंने बताया कि C gets 2x point, VC gets 1.5x point, है ना। वो अभी हम आपको जब पॉइंट्स टेबल अच्छे से समझाएंगे तो आपको समझ में आएगा।
Type.
Type Points मतलब कितने परसेंट कप्तान बनाया है,
Points. Percent C by. Percent VC by.
कितने परसेंट लोगों ने VC बनाया हुआ है।
VCC, C Pierce, WK, 38, 1 of 16, enlist, 16 items. Unlabeled, but C, 1.45%. VC, 1.11%. VCC, S Goud, Bat, 217, 3 of 16. Unlabeled, button. C, 23.74%.
इनको 23% लोगों ने कप्तान बनाया है
VC, 36.82%.
और 36% वाइस कप्तान, तो हम इनको वाइस कप्तान ही बनाएंगे। आगे नीचे आप इसी तरीके से स्क्रॉल करते हुए आएंगे, है ना, तो आपको विकल्प मिलते जाएंगे।
VCC, R Tomer, all, 200.
Are Tomar,
Unlabeled. C, 48.5.
अच्छा ये जो नाम बोलने के बाद अनलेबल बटन आ रहा है, ये इनकी प्रोफाइल के बारे में है जो हमने वहाँ पे बताया था, सेम वही चीज़ है।
C, 48.59%.
<coughs> मतलब सोचिए 50% के करीब इनको कप्तान लोगों ने बनाया, तो हम भी बनाएंगे इन्हें, ठीक है। ये हमारे कप्तान और वाइस कप्तान हो गए। यहाँ पर भी आप टीम प्रीव्यू पे जाकर के चेक कर सकते हैं कि हमने जो कप्तान बनाया है वो सही है, वाइस कप्तान बनाया है वो सही है कि नहीं, आप देख सकते हैं।
Team preview, out of list.
देखिए मैं आपको दिखा,
Unlabeled, button. VC, S Goud, 9.5 CR.
हमने इस गाउट को ही VC बनाया था,
C, R Tomer, 9.
Are Tomar को कप्तान बनाया था।
Dream 11. Save team.
Save team पे क्लिक कर देंगे आप,
Alert loading on top, screen recorder on bottom. Dream 11. Navigate up.
ये हमारी टीम सेव हो गई। अब सपोज़ आपको टीम एडिट करनी है तो कैसे करेंगे, या टीम को एक से यही टीमें दो चाहिए। पहली बात तो सेम दो टीमें नहीं हो सकती हैं, मतलब आपको कप्तान वाइस कप्तान चेंज करना है, बाकी टीम सेम रखनी है, तो वो कैसे करना है वो हम आपको यहाँ पर बताएंगे। कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने के बाद इसके बाद बात करेंगे।
VCC versus PRB.
जब आप मैच के अंदर चले जाएंगे तो आपको यहाँ पे हमने आपको बताया था कि तीन टैब मिलते हैं, पहला कॉन्टैक्ट्स, दूसरा माई कॉन्टैक्ट्स और तीसरा my teams. तो अब देखिए
33M04 left. More option. Notification. Your account back. Contests. My contests. Selected. My teams. 1.
पहले ये 0 बोल रहा था लेकिन अब 1 क्यों बोल रहा है, क्योंकि हमने एक टीम क्रिएट कर ली है।
J Ready City. T1. VCC. 6. PRB. 5. C. R Tomer. VC. S Scout. WK. 1. Bat. 3 Arkansas. 4. Bowl. 3.
इसने सारा कुछ बता दिया है कि हमारी टीम का क्या नाम है और हमने किसे कप्तान बनाया है, किसे उप कप्तान बनाया है और कितने विकेट कीपर हैं, कितने बैट्समैन हैं और कितने ऑलराउंडर हैं, कितने गेंदबाज हैं। आगे स्वाइप करेंगे।
Unlabeled. Button.
अब ये जो पहला अनलेबल्ड बटन आता है इस पर आप ध्यान दीजिएगा, ये है टीम एडिट करने का। यहाँ पे आप जाकर के टीम अपनी एडिट कर सकते हैं। एडिट करने का कुछ नहीं, बिल्कुल सेम है, बस इसी अनलेबल्ड बटन पे आप जाकर के टीम को एडिट कर पाएंगे।
Unlabeled. Button.
ये अनलेबल्ड बटन है टीम को क्लोन करने का। मान लीजिए कि इस पर आपने क्लिक किया और next
Gender Fool. Origin More play button.
और इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जिसे कप्तान, वाइस कप्तान चेंज करना चाहते हैं वो आप चेंज करके सेव कर देंगे। सेम जैसे टीम क्रिएट करते हैं बिल्कुल वही तरीका है, ठीक है। या फिर आप एडिट करने का एक और तरीका है,
J Ready City T1 VC.
ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रहा है, इस पर डबल टैप कीजिए।
Alert loading on top. Screen recorder on top.
Double tap करने के बाद स्वाइप करेंगे,
T1. Unlabeled button. Unlabeled button. Unlabeled button.
T1 unlabel button जो आया था उस पर भी आप क्लिक करके टीम को एडिट कर सकते हैं।
Dream11. 3 XT10.
आशा करते हैं कि आपको टीम कैसे क्रिएट करनी है यह बात समझ में आ गई होगी, लेकिन अभी हमें बहुत सारे पॉइंट्स पर बात करनी है तो उन पे भी बात करते हैं। अब हमने टीम तो बना ली, लेकिन कॉन्टेस्ट कैसे ज्वाइन करेंगे? अब आपको ये मैच ऊपर ही दिख जाएगा क्योंकि हमने टीम बना ली है इसलिए। और जैसे अभी मुझे ऑस्ट्रेलिया वुमन और न्यूजीलैंड वुमन का दिख रहा था, ऐसे अब ये यहाँ पे दिखेगा।
31 M04s and X Venority CC.
आप सुनिए पहले।
XT10, Prague, lineups out, Venority CC, Prague Barbarians, 31 M01s, VCC, PRB, 1, team.
One team मतलब अभी कॉन्टेस्ट नहीं ज्वाइन किया है। चलिए ज्वाइन कर लेते हैं इस पर टैप करके।
Dream11. Navigate up, but VCC versus PR, 30 M47s left. More options. Notify your account map, selected, contests.
यहाँ पे कॉन्टेस्ट टैब डिफ़ॉल्ट रहता है।
My contests. My teams, 1. Sort by, 1 of 39, and list, 39 item. Entry fee.
आप कैसे शॉर्ट बाय चाहते हैं वो देख सकते हैं।
Contest size. All filters.
All filters, ये एक ऑप्शन आपके लिए सबसे अच्छा है क्योंकि आप इसमें क्या कर सकते हैं कि आपको जैसे चाहिए वो आप फिल्टर करके ले सकते हैं। अभी हम इसके बारे में भी बात कर लेंगे, है ना। All filters. अब देखते हैं कि इसे कैसे यूज़ करना है, मतलब कैसे ज्वाइन करना है। देखिए सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपने नाम सुनेंगे मेगा लीग, ग्रैंड लीग, है ना, ये सब क्या होते हैं तो आपको यहाँ पे ये समझ में आ जाएगा। आपने काफ़ी नाम सुने होंगे।
Mega contest. Get ready for mega winnings. 2 of 39.
ये कह रहा है mega contest, get ready to win mega winning.
Prize pool, 5 lakhs. Entry, 13,101 spots left. 26,595 spots. 3 of 39.
इन्होंने टोटल जो मतलब टोटल अमाउंट रखा गया है वो 25 लाख का है और कितने लोग खेल रहे हैं वो बताया, कितने अभी स्पोर्ट्स बचे हुए हैं वो इन्होंने बता दिया, और टोटल कितने होंगे 25 लाख, सॉरी माफ़ कीजिएगा, 25,595 स्पोर्ट्स हैं टोटल, ठीक है ना।
25.
और अमाउंट कितना हमें पे करना पड़ेगा, सिर्फ 25 रुपये है, ठीक है ना। सिर्फ 25 रुपये पे करके हम इसे ज्वाइन कर सकते हैं। 25 पे क्लिक करेंगे तो ज्वाइन हो जाएंगे। कैसे, ऐसे।
Alert loading on top. Screen On bottom. Alert loading on top.
अब हमारे पास एक ही टीम है तो यहाँ पे
शिवगाथा खास आपके लिए।
अब ये देखिए
Confirmation. Amount added plus winnings equals 325.29. Entry. 25. Usable cash bonus. -0. To pay. 25. By joining this contest, you accept Dream11 TNCs and confirm that you are not resident of Andhra Pradesh, Assam, Odisha, Telangana, Nagaland, and Sikkim. I also join contest.
Join contest पे क्लिक कर देंगे तो आपका ज्वाइन हो जाएगा। बोनस मेरे पास है नहीं तो इसलिए तो मेरे पास कुछ भी मतलब बोनस यूज़ करने के लिए है ही नहीं, तो अभी मैं इसे ज्वाइन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं दूसरा ज्वाइन करूँगा।
VCC versus PR.
बैक आ जाते हैं।
Dream11. 25.
तो आप ऐसे स्वाइप कर करके सारे देख सकते हैं। इन्फॉर्मेशन चाहिए कि भाई 25 लाख रुपए हैं, क्या एक ही को मिलेगा, कैसे क्या है, तो देखिए आप।
Prize pool, 5 lakhs. Entry, 13,101 spots left, 26,595 spots.
हाँ माफ़ कीजिएगा, ये 5 लाख लिखा हुआ है, मैंने 25 लाख पढ़ दिया, मुझे माफ़ कीजिएगा। तो अब देखिए यहाँ पे इस पर आप डबल टैप करेंगे और
Navigate, VC, 28, your account. Prize pool, 5 lakhs. Entry, 1,847 spots left, 26,595 spots. 25, 10,000. 60%. Up to 11 entries.
मतलब आप 11 टीमें ले जा सकते हैं, 11 एंट्रीज, ठीक है, इसको एंट्रीज बोलते हैं। आप 11 एंट्रीज कर सकते हैं।
Unlabeled, button. Selected, contest details.
Contest details पे जाके आप सेलेक्ट देख सकते हैं।
Leaderboard.
Leader board पे आप अपनी टीम की रैंक चेक कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा।
Be the first in your network to join this contest. Rank. Prize.
पहले रैंक फिर प्राइस।
Pound, 1, 10,000, 1 of 13, enlist, 13 items.
जिसकी रैंक 1 आएगी उसे 10,000 रुपये मिल जाएंगे,
Pound, 2, 5,000, 2 of 13.
जिसकी 2 रैंक आएगी 5,000 मिलेंगे। आप ऐसे करके चेक कर सकते हैं पूरा, ठीक है।
Pound.
अब बात कर लेते हैं फ़िल्टर्स की। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा अगर आप dream11 के बिगिनर user हैं तो।
All filters, 1 of 39.
all filters पे क्लिक करेंगे।
Filter. Unlabeled, button, filter.
इसको आप बहुत ध्यान से समझिए और बहुत अच्छे से यूज़ कर पाएंगे।
Filter. Clear. Entry.
Entry मतलब आपको क्या अमाउंट रखना है, कितनी एंट्री देनी है आपको, वो आप यहाँ पे चूज़ करेंगे। For example
1-50.
1 से 50 रुपये, क्या आप 1 से 50 रुपये देना चाहते हैं? यदि यस तो कंफर्म कीजिए।
51-100.
51-100, तो मैं 51-100 करेंगे।
101-1000. 1001 and above.
अब ये इग्नोर कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं, स्वाइप करेंगे।
Number of teams.
Number of teams मतलब आपको कितनी टीमें चाहिए, एक मतलब 2 या 3 से 10।
2.
दो टीमें, 3-10, 11-100, मतलब आप इतनी टीमों के बीच में खेलना चाहते हैं वो आप चूज़ करेंगे।
3-10. 11-100. 3-2.
मैं दो टीमों, मतलब एक मेरी टीम एक सामने वाले की, इसको बोलते हैं हेड टू हेड। ठीक है, क्या बोलते हैं? Head to head.
3 11 1 1001 and above. Prize pool.
Prize pool, क्या प्राइस पूल आपको चाहिए, कितना प्राइस चाहते हैं आप?
1-10,000.
1 से 1000
10,000-1 lakh.
और 10,000 से 1 लाख। तो चलिए हम यहाँ पे 1 से 1000 10,000 कर देते हैं।
1-10,000. 10, 1 lakh, 10, 20. Contest type.
Contest type क्या चाहिए आपको?
Single entry.
Single entry. अभी हमने आपको बताया था ना कि 11 एंट्रीज, मतलब वो होती है मल्टीपल एंट्री, सिंगल एंट्री होती है, ये है सिंगल एंट्री, मतलब एक ही टीम ले जा सकते हो।
Multi single entry.
yes, Single entry ही चाहिए मुझे, हेड टू हेड में सिंगल एंट्री ही जाती है, इस बात का ध्यान रखें आप लोग।
Multi entry. Single winner.
Single winner चाहिए या double winner? Head to head में भी डबल विनर हो सकता है, लेकिन हमें चाहिए single winner.
Multi winner.
Multi winner मतलब एक से ज़्यादा विनर।
Confirmed. Apply button.
Apply पे क्लिक कर दीजिए।
Dream11. Navigate up button. Dream 11.
अब ये देखिए, ये हमारे पास ऑप्शंस खुल के आ गए हैं।
VC 25. All contest. 2 contests. All 2 contests available.
दो कॉन्टेस्ट अवेलेबल हैं हेड टू हेड के लिए।
All filters. Prize pool. Spots.
पहले प्राइस बताएगा, फिर स्पॉट्स बताएगा, Winners बताएगा, Entry बताएगा।
Winners. Entry. Prize pool 150. Entry. 2 spots left. 2 spots. 1 of 2. Enlist. 2 items.
तो भैया 150 रुपये मिलेंगे, ठीक है, 88 रुपये दे करके।
88.
ये ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हैं। और
150. 50%. Single entry.
Single entry,
Prize pool 100. Entry. 1 spot left. 2 spots. 2 of 2.
इसने बताया 1 स्पॉट्स लेफ्ट 2 स्पॉट्स, मतलब एक स्पॉट्स अभी खाली है तो
59.
59 पे ज्वाइन कर सकते हैं,
Alert loading on top. Screen recorder on bottom. Alert loading on top. Entry. 59. Usable cash bonus. Dash Z. To pay. 59. By join. Join contest. Alert loading on top.
Join कर देते हैं।
Screen recorder. Join contest. So close. That contest filled up. No worries. Join this contest instead. It's 6. Prize pool. 100. Winners. 1. T. 2. Entry. 59. Join contest. Alert loading on top. Screen recorder on bottom. Join more contests to compete and win more. Unlabeled. Button. Unlabeled. Button.
हमने
Dream 11. 59.
ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिया है। अब आप कैसे पता करेंगे कि भाई मैंने कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिया है? देखिए, जब आप कोई भी मैच ओपन करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है my contest का,
Navigate. VCs. 23. More option. Notification. Your account. Selected. Contests. My contests. 1.
My contest 1, इस पर आप जाएंगे।
My contests. 1. My teams. 1. Prize pool. 100. Entry. 59. Contest full 2 spots.
ये कॉन्टेस्ट फुल हो चुका है क्योंकि इसी को मैंने ज्वाइन किया है। डबल टैप करेंगे,
Navigate. VC 20.
Information,
Prize pool 150 single selected leaderboard selected contest details.
contest detail जो कि हमने आपको पहले बता दिया है।
Leaderboard.
Leader board, अब इसके बारे में बात कर लेते हैं।
Leaderboard. Selected.
Leader board पे आ गए
View all teams after the contest deadline.
आप, डेडलाइन होने के बाद टीम को देख सकते हैं।
Unlabeled button. All teams 2. Unlabeled but.
ये जो अनलेबल्ड बटन है, यहाँ से आप अपनी टीम डाउनलोड कर सकते हैं।
All teams 2. J Ready City T1 1 of 2. Enlist 2 items. Email Dream11 Fantasy Cricket. Your contest joining is confirmed.
मैंने dream11 पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन किया, उसका ईमेल मुझे आ गया है। ठीक है, तो ये मैं अपनी टीम तो देख सकता हूँ लेकिन दूसरे की टीम अभी नहीं देख सकता।
Unlabeled. Unlabeled button. Magneto 93 T1 2 of 2.
अब भैया ये इनकी टीम भी मैं अभी नहीं देख सकता। देखो अब ये जय रिद्धि सीधी बोल रहा है।
J Ready City T1 1 of 2.
अब मुझे अपनी मान लो कि टीम गलती से एक लग गई थी, लेकिन मुझे दो नंबर की टीम लगानी है, वो कैसे लगाएंगे ये हम आपको दिखा देते हैं अभी। एक सेकेंड,
Dream 11. Dream 11.
आप my teams में जाएंगे।
My teams 1. My teams 1. Select. J Ready. Unlabeled. Unlabeled button.
अब नंबर 2 टीम क्रिएट करनी है, क्लोन बनाना है।
Alert loading on top. Screen Dream 11. Unlabeled. Continue.
Continue पे क्लिक करेंगे। हमें अपना इसमें वॉइस कप्तान चेंज करना है, नहीं कप्तान ही चेंज करना है मान लीजिए, और save कर देते हैं।
C 0.58. Save team out of list. Alert loading on top. Screen recorder on bottom. Dream 11.
अब मेरी 2 टीमें बन चुकी हैं।
Unlabeled.
ठीक है, अब हमें टीम चेंज कर देनी है, टीम 1 नहीं टीम 2 लगानी है।
My contests 1. My contests 1.
My contest पे आप जाएंगे, Prize pool पे जाएंगे, Leader board पे आप गए,
Prize pool 100. Enter. Leaderboard. Selected. J Ready City T1 1 of 2. Unlabeled. But unlabeled button.
जो नंबर 2 पे अनलेबल बटन आ रहा है उस पर आप टैप करेंगे।
Alert loading on top. Screen recorder on bottom. Dream 11. Navigate. Switch team. Choose a team to replace team 1.
आप वो टीम चूज़ कीजिए जिसे आप टीम 1 के साथ रिप्लेस करना चाहते हैं। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन है,
Team 2 VCC 6 PRB 5.
ये टीम 2 बता रहा है। आगे बढ़ेंगे, ये अनलेबल बटन है, आपको इस पर टैप कर देना है और उसके बाद
Unlabeled button. Already joined. 2 of Team 1. Current out of list. Switch to Team 1. Team 2. Switch team button.
Switch team पे आप क्लिक कर देंगे तो बदल जाएगी, लेकिन मुझे नहीं बदलनी है।
Unlabeled button.
Back आ जाएंगे,
J Ready City T1 1 of 2. Enlist.
हाँ मुझे नहीं बदलनी है। तो इस तरीके से आप बदल सकते हैं।
My teams 2. Create team 3 of 3.
ये बात हो गई हमने कैसे टीम बनाई, कैसे किसी कॉन्टेस्ट को ज्वाइन किया और कैसे हमने अपनी टीम चेक की। आपको अपने अपोनेंट की टीम चेक करनी है तो उसका नाम जब आएगा तो उसी नाम पे आपको डबल टैप कर देना है और आप चेक कर सकते हैं कि भाई वो क्या लेके आया था और मैं क्या लेके गया, है ना। अब बात कर लेते हैं कि हमने कोई मैच कंप्लीट किया है और हमारी क्या रैंक आई, कैसे चेक करेंगे। चलिए देख लेते हैं। आपको कहाँ जाना है, नीचे एक टैब मिलेगा
My matches out of pager. Cricket. Selected.
My matches पे गए,
Completed.
Completed पे गए
Completed. Selected.
और कंप्लीटेड पे जाने के बाद देखिए ये एक मैच है,
Dream11 IPL, Mumbai Indians, Sunrisers Hyderabad, MI. Completed. SRH, 4 teams, 2 contests, you won 390, 9 of 200, enlist, 200 items.
इसने सारा कुछ बता दिया है कि मैंने चार टीमें थी, दो कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, सारा कुछ है। देख लेते हैं, डबल टैप करेंगे आप यहाँ पे
Dream 11. Navigate up. MI versus Fantasy Mumbai Indians, 208/5, 20. Completed. Sunrisers Hyderabad, 174/7, 20. MI beat SRH by 34 runs. For full scores and commentary. Open and fan code. Selected. My contests, 2.
My contest में आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। देखिए पहले मैंने खेला था,
Prize pool, 300, spots, 2, entry, 175, 1 of 2, enlist, 2 items.
175 रुपये का मैंने खेला था, 300 रुपये मिले, ठीक है।
Leaderboard.
तो अब देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि उसके नाम पे ही आपको मिलेगा, जैसे मेरा जय रिद्धि सिद्धि
J. Reddy City, T1, U1 300, 570.5, 1, 1 of 2, enlist, 2 items.
570.5 मेरा पॉइंट टोटल बना है, ठीक है।
And John Am Kashyap, RT and
और मेरा अपोनेंट, पहले मैं अपनी टीम आपको दिखाता हूँ क्या मैं लेके गया था। ये देखिए
Alert loading on top, screen recorder on bottom. Wicket keepers. Web. Unlabeled, button, wicket keepers. Q de Kock, 99.0 PTS.
Quinton de Kock मेरी टीम में थे,
J. Bairstow, 43.0 PTS.
Jonny Bairstow भी थे,
Batsman. C. R. Sharma, 40.0 PTS.
सी मतलब रोहित शर्मा मेरा कप्तान था लेकिन ज़्यादा पॉइंट नहीं दिए,
S. Yadav, 37.0 PTS.
Surya Kumar Yadav ये थे।
VC, D. Warner, 121.5 PTS.
मेरा वाइस कप्तान डेविड वार्नर था और इन्होंने 121.5 दिए थे।
M. Pandey, 48.0 PTS.
Manish Pandey,
A. Samad, 23.0 PTS.
Abdul Samad,
All-rounders. K. Pollard, 43.0 PTS.
Kieron Pollard,
Bowlers. J. Pattinson, 54.0 PTS.
James Pattinson,
J. Bumrah, 50.0 PTS. T.
Jasprit Bumrah,
Natarajan, 12.0 PTS.
T Natarajan, ये मेरे प्लेयर्स थे।
Dream11. Unlabeled. SANJAY63457UV T5 404.
इनका नाम संजय है और इनके पॉइंट्स हैं 443.5। देखते हैं ये क्या टीम लेके गए थे।
Alert loading on top. Screen record. Unlabeled. Wicket keepers. I Kishan 48.0 PTS.
देखिए इनके पास ईशान किशन था। पहला तो मेरे पास डिकॉक था, लेकिन इनके पास ईशान किशन, वो एक मुझे एडवांटेज मिला।
J Bairstow 43.0 PTS.
Jonny Bairstow था मेरे पास, उनके पास।
Batsman. C R Sharma 40.0 PTS.
कप्तान हम दोनों के सेम ही थे।
VC S Yadav 55.5 PTS.
Surya Kumar Yadav इनके वाइस कप्तान थे, तो इन्होंने ज़्यादा पॉइंट दिए ही नहीं। वाइस कप्तान होकर के 55 पॉइंट दिए, इससे ज़्यादा हमारे डेविड वार्नर ने दिए थे। देखिए आप,
M Pandy 48.0 PTS.
Manish Pandey थे इनके पास।
K Williamson 1.0 PTS.
Kane Williamson 1 point, क्योंकि ये माइनस में चले गए थे, आउट हो गए थे।
All-rounders. H Pandya 46.0 PTS.
Hardik Pandya थे इनके पास, लेकिन हमारे पास किरण पोलार्ड थे।
Bowlers. J Pattinson 54.0 PTS. T Bold 54.0 PTS. R Jager 12.0 PTS. R Khan 42.0 PTS.
अब आप सारे पॉइंट्स को अगर कंपेयर करेंगे तो मेरे पॉइंट्स ज़्यादा ही थे इनसे, ठीक है ना, ज़्यादा ही थे, बहुत ज़्यादा थे। मतलब इनके 143 और 443 पॉइंट और हमारे 570 पॉइंट। तो आप देख सकते हैं कि कितनी, मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहा है, ठीक है। तो आप ऐसे टीम चेक कर सकते हैं।
Dream11.
अब फ्रेंड्स, अब हम आपको समझाएंगे पॉइंट सिस्टम के बारे में, जो कि बहुत ही बड़ी मतलब बहुत ही ज़्यादा जानने की आपको ज़रूरत है।
Dream 11.
इसके बिना आप टीम अच्छे से नहीं बना सकते हैं।
Home.
dream11 के हम होम पेज पे हैं। पॉइंट सिस्टम चेक करने के लिए सबसे पहले
Unlabeled button.
Unlabel button, जो कि आपकी प्रोफाइल है, उस पर आप जाएंगे।
Menu. J Ready City, level 124, 1 of 17, enlist, 17 items. Last 15 minutes left, for VSPBVA, make your teams now, and join more.
ध्यान रहे ये जो लेवल 51 बोल रहा है, आप मतलब आपके 121 बोल रहा है, इस तरीके से आपके dream11 पे लेवल चलते रहते हैं और फिर आपको बोनस भी मिलता रहता है। जितना आप ज़्यादा विन करोगे उसी हिसाब से बोनस आपको बढ़ता रहेगा।
Unlabeled button. My balance, 200.
वो अनलेबल बटन मतलब आप अपनी फ़ोटो लगा सकते थे, उसके लिए था। My balance, और फ्रेंड्स my balance पे आप क्लिक करेंगे, देखिए
My balance, 266.29, 17.
यहाँ पर भी हम सारी
My account activity. My balance, total balance, 266.29. Add cash button.
अगर आपको कैश ऐड करना है तो यहाँ पर आप जाएंगे। यहाँ पर चलिए अभी मैं आपको बताते चलता हूँ सब कुछ साथ में।
Dream11. Navigate up, but add cash. Current balance, 266.29. 100, edit box, amount to add.
By default 100 edit होता है, आप जो भी ऐड करना चाहें कर सकते हैं।
Unlabeled, 200, 500, add 100, button.
इस पर डबल टैप करेंगे,
Navigate up. Payment options. Amount to be added. 100.0. Debit slash credit cards. Add card. You can only use cards that are enabled for online transactions. 2. Recommended. 3 of 11. PhonePe. 4 of 11.
PhonePe, Google Pay.
Google Pay. 5 of 11. Amazon Pay. 475.05. Get up to 250 cashback on the first, third, and fifth deposit fee.
तो यहाँ पे अगर आप जो भी डिपॉजिट करेंगे उसके हिसाब से आपको मतलब अमेज़न पे में कैशबैक भी मिलेगा।
More options. 7. Wallets. 8 of 11. Amazon.
तो ये अमेज़न पे बोला था, इस पर आप टाइप करके यहाँ से भी आप ऐड कर सकते हैं। वो चीज़ मैं आपको नहीं दिखा सकता अपनी सुरक्षा के कारण, ठीक है।
My account.
आपने कैश ऐड भी कर लिया,
Amount added. 0.
0 मतलब दिखाएगा जब आप ऐड कर लेंगे।
Unlabeled. Button. Winnings. 266.29. Withdraw instantly. Button.
Withdrawal instantly, instantly मतलब आप तुरंत विड्रॉल कर सकते हैं, तुरंत आपके बैंक में आ जाएगा। विड्रॉल करने के लिए सिंपल सा मैं इस पर डबल टैप करूँगा
Showing number keyboard.
और नंबर कीबोर्ड आ गया है। अभी मेरा अकाउंट, बैंक अकाउंट की डिटेल्स यहाँ पे मतलब बताएगा, अमाउंट डालने के लिए कहेगा। फ्रेंड्स एक बार फिर से ट्राई करते हैं।
Number keyboard hidden. Withdraw instantly. Showing number keyboard. A/C asterisk Canara Bank 266 Canara Bank A/C asterisk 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 7392. Change account.
अगर आपको अकाउंट चेंज करना है यहाँ पे चेंज कर सकते हैं।
Editing rupee edit box. Min 200 and max 2 0 0 0 0 0 allowed per day.
एक दिन में आप मिनिमम 200 मैक्सिमम 2 लाख रुपए निकाल सकते हैं और Withdrawal पे क्लिक कर देंगे, ठीक है।
Withdraw now. Number keyboard hidden.
ये हो गया विड्रॉल की बात। और हाँ, ध्यान रहे आप जैसे मेरे में विड्रॉल इंस्टेंटली आ रहा है ना, यहीं पे आपके में ऑप्शन आएगा वेरीफाई। वेरीफाई आप कराएंगे, सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर, फिर उसके बाद ईमेल आईडी, और फिर उसके बाद में आपको पैन कार्ड वेरीफाई कराना होगा, और पैन कार्ड के बाद में आपको बैंक अकाउंट वेरीफाई कराना होगा। पैन कार्ड और बैंक अकाउंट की एक एक फ़ोटो भी आपको खींच के अपलोड करनी होगी, वो आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा, तभी आप विड्रॉल कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे
My recent transactions.
Recent transaction,
Manage payments. Add slash remove cards.
यहाँ पे आप मैनेज पेमेंट देख सकते हैं।
Refer and earn. Invite a friend and earn up to 100 cash bonus.
आप किसी फ्रेंड को रेफ़र करके पैसे कमा सकते हैं।
Dream11. Menu. My balance.
तो फ्रेंड्स ये बात हो गई my balance और विड्रॉल वगैरह की।
200. My offers and coupons. 3 of 7.
My offers and coupon, ये आप जाके बीच बीच में चेक करते रहिए, जैसे आपका लेवल इंक्रीज़ होता रहेगा आपको यहाँ पे कूपन्स मिलते रहेंगे, वो आप यहाँ पे जाके क्लेम कर सकते हैं।
Earn 100.
4 of 17.
Friends को रेफ़र कीजिए, अर्न कीजिए 100 रुपीज़।
Invite. Find people, 5 of 17.
dream11 पे अगर आप किसी को ढूंढना चाहते हैं वो आप यहाँ पे जाके ढूंढ सकते हैं।
How to play, 7 of 17.
कैसे खेलते
J Ready City, level 1.
हैं आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं।
Fantasy Points System, 8 of 17.
Friends, fantasy point system, यही एक मतलब समझने की ज़रूरत है आपको।
Dream11. Navigate up, button, Dream11 list. Fantasy Points System, cricket, football, hockey and other sports. Web view.
आपको जिसका जानना है वो आप जान सकते हैं। सबसे पहले क्रिकेट ही डिफ़ॉल्ट रहता है।
Cricket, football, kabaddi, baseball, basketball, NFL, hockey, handball, T20, link.
<coughs> यहाँ पे आप उन चीज़ों का भी, मैं आपको सिर्फ T20 का बता रहा हूँ, फिर आप उसी हिसाब से हर एक का चेक कर सकते हैं, है ना। ऐसे वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा होता जाएगा।
Odd. Test.
ODI, test, T10, other T20, other ODI, batting points.
Link. T10. Other T20. Other odd. Link. Batting points. Batting points. Run. +1.
Suppose एक खिलाड़ी ने एक रन बनाया तो उसका एक पॉइंट मिलेगा। अब स्टार्टिंग 4 से होती है तो टोटल हो जाते हैं 5 पॉइंट
Boundary bonus. +1.
+1। Suppose एक खिलाड़ी ने 5 रन बनाए जिसमें एक सिंगल और एक चौका, स्टार्टिंग हुई थी 4 से, तो एक चौके का 1 पॉइंट मिला और 4 रन के 4 अलग से, टोटल हो गए पॉइंट 5 प्लस 1 रन अलग से हो गया पॉइंट टोटल 6 और 4 स्टार्टिंग हुई थी, टोटल हो गया पॉइंट 10।
6 bonus. +2.
2, अगर एक खिलाड़ी एक छक्का मारता है तो 2 पॉइंट एक्स्ट्रा मिलेंगे, मतलब 6 का 6 रन तो मिलेगा ही, 6 पॉइंट मिलेंगे ही, प्लस 2 पॉइंट अलग से, है ना, तो 2 पॉइंट और मिल जाएंगे, टोटल 8 पॉइंट मिलेंगे।
Half century bonus. +8.
Half century, मान लीजिए किसी खिलाड़ी ने 50 रन बनाए तो 8 पॉइंट और मिलेंगे उसको, है ना।
Century bonus. +16.
Century बना देता है तो 16 पॉइंट और मिल जाएंगे। <clears throat>
Dismissal for a duck. Batsman, wicketkeeper and all-rounder.
Dismissed या डक होता है तो 2 पॉइंट माइनस होंगे।
-2. Any player scoring a century will only get points for the century. No points will be awarded for their half century. Additionally, no points are awarded for centuries in T10 matches.
T10 matches में सेंचुरी को अवॉइड किया जाएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे बता रहे हैं। आगे
Bowling points.
Bowling points देख लेते हैं।
Excluding run out. +25.
Wicket. Excluding run out. Plus 25.
Wicket run out 25,
4 wicket haul bonus. Plus 8.
4 wicket कोई बॉलर ले लेता है तो 8 पॉइंट और मिलेंगे। देखिए एक विकेट का 25 पॉइंट है, 4 विकेट लिए 100 पॉइंट प्लस 8, 108 पॉइंट हो जाएंगे।
5 wicket haul bonus. Plus 16.
5 wicket ले लिए तो 16 पॉइंट, समझिए 16 पॉइंट मतलब 4 विकेट पे 8 पॉइंट थे और 16 पॉइंट और, तो 108 पॉइंट ऑलरेडी थे, प्लस एक विकेट और लिया उसने, 5 विकेट हो गए तो 133 पॉइंट हो गए, प्लस 16 पॉइंट 149 पॉइंट हो गए।
Maiden over. Plus 8.
अगर मेडन ओवर डाल दिया तो 157 पॉइंट हो गए। अब अगर आपका यही बॉलर मान के चलो कप्तान हो जाता है तो 157 का कितना पॉइंट, 157 का आप दुगना कर दीजिए, यानी कि 314 पॉइंट हो गए सीधे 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 सीधे। मतलब जो बल्लेबाज है वो रन बनाएगा, क्या करेगा, इससे बेहतर बॉलर अगर ये काम कर देता है तो 314 पॉइंट हो गए आपके।
Fielding points. Other points. Economy rate point. Fielding points.
अब इसी तरीके से यहाँ पे आप फील्डिंग पॉइंट भी देख सकते हैं। तो हर एक चीज़ को आप यहाँ पे आसानी से समझ सकते हैं और देखिए कितनी एक्सेसिबल है ये ऐप।
Dream.
तो हमने यहाँ पे पॉइंट्स की भी बात कर ली है ना। और एक बात और बता देते हैं हम आपको,
Menu. Fantasy. Weekly leaderboard. 9 of 17. Unlabeled. Button. 1 of 17.
ये अनलेबल बटन पे आप जा कर के ना
Dream11. Unlabeled. Button. Dream 11. Unlabeled. Button. Dream 11.
यहाँ पे आप अपनी सारी चीज़ें Profile वगैरह भी भर दीजिएगा, वो भी मैं आपको सिक्योरिटी की वजह से नहीं दिखा सकता है ना।
Dream 11.
तो dream11 में आप इस तरीके से वो कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं जैसे आज कोलकाता और
Dream 11 IPL. Kolkata. Chennai Super Kings. 406. Dream 11.
Team बनाने के लिए Create team पे क्लिक करते हैं।
Create team. Button. Dream 11. M. Dhoni. Sell by 74.86%. 191. CSK. Played last match. 9.5. 1 of 5.
एक ये चीज़ अच्छी है, अब ये dream11 बताने लग गया है कि लास्ट मैच खेला है या नहीं खेला है, ये भी चीज़ आप देख सकते हैं है ना।
Enlist. 5 items.
तो देखिए यहाँ पे आपको प्लेयर्स की पूरी इन्फॉर्मेशन लेनी है। आप क्या करेंगे,
Unlabeled. But 6 hours 05 M left. Unlabeled. Button.
ये अनलेबल बटन पे आप डबल टैप करेंगे।
Dream 11. Navigate up. Button. Dream 11.
अब यहाँ पे आपको पूरी प्लेयर्स की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बाय the way आपको यहाँ पे dream11 की टीम भी मिल जाएगी, लेकिन आप उसको कॉपी मत कीजिएगा, आप अपनी खुद की नॉलेज इस्तेमाल करके टीम बनाएं।
Fantasy preview. Dream 11 IPL. Call VCSK Faf Duplessis will be a top pick fan code. Web view.
Faf du Plessis जो है Will be a top pick, मतलब सबसे ज़्यादा फैफ डुप्लेसिस पिक होंगी dream11 पे भी।
Dream11 IPL. Call VCSK Faf du Plessis will be a top pick. Heading by an up of road October 6, 2020. Teams to be updated after the toss.
Team update होगी after toss.
Match details.
Match detail यहाँ पे मिलेगी,
CP/tournament. Dream11 IPL venue. Sheikh Zayed Stadium, Abu Dhabi. Date, October 7th, 2020. Time, 7:30 p.m. Ist. Preview. Chennai Super Kings have won just 2 of their 5 matches thus far, which sees them languishing in the bottom half of the table. They would have taken a lot of heart from a 10-wicket win in their last game and would look to build the momentum from here. Kolkata, on the other hand, have the same number of Chennai Super King. Kolkata Knight. This is a very crucial game for either. Head-to-head stats. Total number of matches played, 23. Heading 4. Matches won by KKR, 8. Heading 4. Matches won by CSK, 14. Heading 4.
यहाँ पे हेड टू हेड का आंकड़ा दे करके भी आप टीम बना सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी प्लेयर्स की information,
No result. 1. KKR average score against CSK, 150. Heading. CSK average score against KKR, 153. Most runs for KKR versus CSK, 268. Andre Russell. Heading 4. Most runs for CSK versus KKR, 470. MS Dhoni. Most wickets for KKR versus CSK, 14. Sunil Narine. Most wickets for CSK versus KKR, 14. Ravindra Jadeja. Heading 4.
ये सारी चीज़ें मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जैसा इन्होंने बताया कि KKR CSK के अगेन मतलब Andre Russell, Mahendra Singh Dhoni, wicket के मामले में सुनील नारायण और रविंद्र जडेजा, ये टॉप पर रहते हैं।
Weather report. Yet another warm and clear day is on the cards. The pitch report. The pitch seems to have slowed down a fair bit. Spin is getting into play a lot more, and we might see more use of it. Batsmen. Teams batting first have held the advantage, and that should be the order. Venue stats T20. Total matches, 44. Matches won batting first, 19. Matches won bowling first, 25. Average. Average.
Friends, यहाँ पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है। फैन कोड एप्लीकेशन को भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं, है ना। नहीं तो यहाँ पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इतना आपको कोई भी नहीं करके देता होगा, कोई भी साइट नहीं करके देती होगी शायद, जितना dream11 help कर रही है। अभी टीम अपडेट नहीं हुई है, वो भी अपडेट हो जाएगी। चलिए एक टीम बना के दिखा देता हूँ, एक डेमो, एक सेकेंड।
TalkBack off.
TalkBack on. Dream11. M. Dhoni, sell by 74.86%, 190.
देखिए मैं Mahendra Singh Dhoni को ले लेता हूँ अपनी टीम में दिखाने के लिए।
Bat, 0. F Duplessis, sell by E.
Faf du Plessis को सिलेक्ट कर लेते हैं,
Morgan, sell by 67. Areudu, sell by 53.2.
Ambati Rayudu को ले लेंगे हम और मॉर्गन को नहीं लेंगे,
S. Watson, sell by 72.
Shane Watson को ले लेंगे क्योंकि 72% लोगों ने सेलेक्ट किया हुआ है।
Arkansas, 0. A Russell, sell by 76.
Andre Russell को लेंगे,
Dwayne Bravo, sell by R. Jadeja, sell by 38.6.
Ravindra Jadeja को ले लेते हैं,
S. Narine, sell by 30.
Sunil Narine को ले लेते हैं और फिलहाल
S. Curran, sell by 48.
Sam Curran को ले लेते हैं, नहीं इनको ड्रॉप कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं,
Bull, 0. P. Cummins, sell by 67.
Pat Cummins को ले लेते हैं,
L. Jidi, S. Thacker, sell by 47.4.
Shardul Thakur को नहीं लेंगे, Deepak Chahar को ले लेते हैं,
D. Jager, sell by 6. J. Hazelwood, C. S. P. Chawla, sell by 30.
Piyush Chawla को ले लेते हैं
K. L. Ferguson, S. Mavi, sell by 33.
और शिवम मावी को ले लेते हैं।
Stop recording.
तो friends हमने इतने प्लेयर्स को ले लिया है।
Talk back on. Dream 11. Continue. Dream 11.
Continue पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कप्तान
C. 36.76%, 3 of 16. Enlist, 16 items.
देख लीजिए, फैफ डुप्लेसिस को 36% लोगों ने कप्तान बनाया हुआ है और हम वाइस कप्तान यहाँ पे आंद्रे रसल
VC, 12.12%, 8 of 16.
को बना रहे हैं
Save team, out of list.
और
Alert loading on top, screen recorder on bottom.
Team हमने सेव कर दी है।
Dream 11.
तो यहाँ पे हमने अपनी टीम सेव कर दी है। इस तरीके से आप टीम को सेव कर सकते हैं।
Dream 11. Unlabeled, button, Dream 11. Talk back off.
तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से dream11 पर अपनी टीम बना के एंजॉय कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी ऐप है ये। अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और हम आपको कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स आपको देखिए, अगर आप क्रिकेट खेलने के दिलचस्पी हैं, मतलब खेलना पसंद करते हैं dream11 वगैरह पे, तो आपको इन्फॉर्मेशन पूरी होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है फिर भी आप यहाँ पे आप अपनी मनी बर्बाद करें तो वो सही नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें आपका लॉस ज़्यादा होगा और फ़ायदा नहीं होगा। तो आप इन्फॉर्मेशन लीजिए। इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने आपको सबसे बढ़िया रास्ता यही बताया है, नहीं तो आप कई सारी एप्लीकेशन है जैसे क्रिकबज़ है, स्पोर्ट्स कीड़ा है, इन सभी पे जाकर के भी आप इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ, referral code आप हमारा ही इस्तेमाल कीजिएगा, आपको भी बेनिफिट होगा और हमें भी बेनिफिट होगा। धन्यवाद।